खत्म कर दो ना वन डे और टेस्ट क्रिकेट सिर्फ और सिर्फ टी टुविंडी खेल लो, IPL खेल लो, Domestic Links खेल लो, आप भार जाके जितने भी क्लब क्रिकेट है उनको खेल लो, वन डे और टेस्ट रखना ही क्यों है कंटेंडर्शिप में भाई ऐसा मेरा नहीं कहना है, ऐसा कहना है तमाम भारति क्रिकेट फैंस का, इंडियन क्रिकेट टीम फैंस का, जो भाई क्रिकेट को फॉलो करते हैं, पूझते हैं एक धर्म की तरह, आप भाई फ्यूचर टूर प्लैन आ गया है, यानि कि FTP 2024 से लेकर 2027 तक का 3 साल का BCI ने य मुकाबले हैं पर खेले जायंगे, 141 माफ की जगया, 141 की मे लाके मुकाबले खेले जायंगे इन तीन सालों के अंदर, उसके अंदर भाई 161 मुकाबले T20, 42 1 बे मुकाबले और 78 टेस्टमै Canvas, 38 टेस्टमैचेज 3 साल के अंदर, 1 बे मुकाबले कितने? 299 ए पूरा पूरा जोर आपको नजर आएगा अगले तीन सालों के अंदर किसका T20 क्रिकेट का डंका बजेगा और वंडे और टेस्स मुकाबले लगबग आदे हैं और टेस्स तो आदे ही हैं अगर आप हिसाब लगाएं तो टेस्स मुकाबले अर्टेस है और कुछ 62, 61 T20 मुकाबले तो लगबग आदे ही है T20 के अगर मैं टेस्स क्रिकेट की तुल्ला करूं तो आने वाले तीन साल आपको पूरा पूरा T20 का रंगमच देखने को मिलेगा और भारतिय टीम के जो आने वाले बड़े टूर्णमेंस हैं जाने की 2024 से 2027 के अंदर एक T20 वर्ड का आपको भारतिय सरजमी पर आपको देखने को मिलेगा उसके अलावा आपको थोड़ी सी क्लारिटी मिलेगी चैंपियन्स टॉफी को लेकर चैंपियन्स टॉफी कहा होने वाला है पाकिस्तान अभी होस्तिंग राइट्स अपना रहा है और दूसरा चैंपियन्स टॉफी जो भारतिया टीम कहीं न कहीं अपना हाथ मारना चाहेगी लेकिन जो पूरा-पूरा जो साइकल है वो इतना ज्यादा डॉमिनेटेट है T20 क्रिकेट से यापको टेस्ट और वन डे क्रिकेट बहुत कम देखने को मिलेगे भी हाल ही के है वो दो-तिन साल में आपको एक WTC फाइनल देखने को मिलता है और भारतिया टीम अगर वो WTC फाइनल के दौरान इतने कम मैचेस खेलेगी तो भाई कैसे एड़्यस करेगी कैसे भारतिया टीम के सरजमी पर एक और ICC टूर्नमेंट आएगा ICC ट्रॉफी आएगी और WTC यानि तमामुहाँ पर फैन्स लगातार अपने रेक्शन देर हैं आप देख सकते हैं कैसे ओकाने कोई एकला कोई कुछ कह रहा है कोई कुछ कह रहा है कोई कोई कछ सब्सक्राइब कले